आज के टाइम पर डाटा स्टोरेज के लिए बहुत सारी हाड ड्राइज मार्किट में आ चुकी है इन हाड ड्राइज का साइज बहुत छोटा होता है और ये बहुत सारा डाटा स्टोर कर लेती है लेकिन आपको पता है सबसे पहली hard drive जब आई थी उसका size कितना था सबसे पहली hard drive आई थी 1956 में और इसे IBM company ने launch किया था और इस hard drive का size एक refrigerator से भी जाता था और इसका weight nearly 1 ton था और सबसे interesting बात है कि ये hard drive सिर्फ 5 MB तक का data store कर सकती है जो कि आज के time के एक music file से भी छोटा है